हलो फ्रेंस वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल तो आप लोगो काफी सारे कमेंट्स आ रहे थे योनो SBI डिजिटल सेविंग्स अकाउंट को ले करके कि इस अकाउंट में पास्बुक मिलता है या फिन नहीं मिलता है और अगर हमें पास्बुक मिलता है तो हम कैसे ले सकते है मैं कैसे मिलेगा पास्बुक तो इस फुड़े में आप लोगों को ये बताने वाला हूं इसके साथ ही आप लोगों को मैं पास्बुक भी दिखाने वाला हूं जो कि मुझे योनो SBI डिजिटल सेविंग्स अकाउंट पे ही मिला है तो मेरे पास इस टाइम पे दो किया कुछ डीटेव हैं और साथे-साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि आपको पास्बुक कैसे मिलता है तो मेरा बता देना चाहता हूं को 2 साल पूरे हो गए हैं और यह मैं जैसा कि आपको दिखा रहे हैं इस टाइम पर यह मेरा भाई का पास्बूक है और इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रिवेट कराने का अकाउंट नंबर लेने के लिए और फुल कवाईसी भी आपकी ब्रांच में उसी टाइम पर हो जाती है और इसके साथ ही साथ जो आपका सिगनेचर वगएरा उस टाइम पर जितना भी कवाईसी का प्रोसेस है वो ब्रांच से कम्प्लीट कर दिया जाता ह है और regular savings account का मतलब होता है normal savings account या फिर general savings account तो इसको लेकर आजसे जदा आपको दिमाग नहीं लगाना है कि अखिर यह क्या है और यहां पर आपको पास्बुक भी दिखा दे रहा हूं तो यह कुछी इस तरह का पास्बुक आपको मिलता है जब आप जो है यह नो डिरिटा insurance के काट लिए गये डेबिट कर लिए गये हैं और बाकी एक 1000 रुपे account में पड़े हुए हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह 1000 रुपे debit किये गये हैं और यह insurance का debit किया गया है मैं यहाँ पर details hide कर दिये हूँ ताकि कोई भी यहाँ पर details न शो हूँ कि यह account number अगयरा यहाँ पर show होता है तो इसलिए मैंने उसको hide कर लिया है और बाकी यहाँ पर 1000 रुपे में पड़े हुए हैं और यहाँ आप लोगों को मैं बताना चूंगा कि अभी SBI जो है State Bank of India नन मेंटरिंस का कोई चार्ज नहीं ले रहा है अभी के टाइम में लेकिन हाँ आपको इनिश्यल funding करना पड़ता है जितना branch आपसे माँगे और यह मेरा passbook है जिसमें आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं digital savings account account type में digital savings account तो यह आप confused मत होई है regular savings account और digital savings account को ले करके बहुत अदा confused नहीं रहना है तो दोनों बिलकुल सेम से ही काम करते हैं मतलब कि दोनों के जो functions होते हैं वो बिलकुल एक ही होते हैं और जो features और benefits आपको मिलते हैं वो भी बिलकुल एक ही होते हैं और जो charges वगएरा रहेंगे वो भी same ही रहेंगे तो यह यहां पर आप मेरे पास्बूक पर पढ़ सकते हैं डिजिटल सेविंग्स अकाउंट और मेरे भाई का जो पास्बूक तो उस पर दिया हो तो रेगुलर सेविंग्स अकाउंट और यह मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि हमारे जो ब्रांच है वो योनो डिजिटल सेविंग्स अकाउंट ही ओपन करती है जब भी कोई अकाउंट ओपन करने के लिए ब्रांच विजिट करता है ऑनलाइन उसका अकाउंट ओपन किया जाता है वही योनो एप से तो वही योनो डिजिटल सेविंग्स अकाउंट ही ओपन करते हैं टिवेट होता है और आपकी full KYC कराई जाती है तो जब आप अपने account में fund deposit कर रहे हैं और पैसे डाल रहे हैं तो उसी time आपको कहना है ब्रांच से वैसे तो लोग खुदी आपको passbook दे देते इसू कर देते हैं लेकिन अगर इसू ना करें तो आपको खुदी कहना है request करना है क आपको passbook के ज़रूरत है तो उसके बाद आपकी branch आपको passbook issue करेगी बस बिलकुल सा process होता है इसमें आपको कोई भाग दोड़ करने को ज़रूरत नहीं होगी बहुत ही आसानी से passbook मिल जाता है और मेरे branch पे तो बहुत आसानी से मतलब बिना कहे जो passbook मुझे दे दिया था और वो भी बिलकुल सेम डे में और इसी तरह से आपको passbook मिलता हूं अमीद करता हूं कि आपको यूडियो पसंद होगा अगर आपको यूडियो पसंद हो तो लाइक कर देगा चैनल को सब्सक्राइब कर देए उडियो को शेयर कर दीजिए उडियों बहुत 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